हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका GEETA'S KANHA में। आज हम कान्हा जी के लिए कैप बना रहे हैं, जिसकी ड्रेस हमने बना के रखी हुई है। ये कैप हम 26 जनवरी के लिए कान्हा जी के लिए बना रहे हैं। ड्रेस हमारी बनी हुई है, इसी ड्रेस के लिए हम कैप बनाएँगे। देखिए हम दोनों कलर यूज करेंगे, साथ में ऑरेंज कलर का भी इस्तेमाल करेंगे। तो आइए हम कैप बनाने के लिए देखिए हम शुरुआत ग्रीन कलर से कर लेते हैं। इस तरह से धागे पकड़ के उसमें क्रोशिया डालेंगे और इस चेन ले लेंगे, एक बार और लेंगे और ये धागा खींच देंगे तो हमारी ये गांठ लग जाती है। अगर आप बालों के साथ लगाना चाहेंगे तो आप 45 की चेन बनाएँगे और बालों के बगैर लगाना चाहेंगे तो 40 की चेन बना लेंगे। मेरे तीन हो गए, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, इसी तरह से चालीस की चेन बना लेते हैं। तीन चेन लेंगे डबल क्रोशे के लिए, एक दो तीन। देखिए चौथे होल में लेंगे, तीन होल छोड़ेंगे और चौथे होल में लेंगे। देखिए डबल क्रोशिया बनाने के लिए चौथी चेन में अकेला एक बार ले लेंगे। देखिए इस तरह से अंदर से निकाला, फिर से एक छोड़ देंगे, एक छोड़ दिया हमने, फिर से लेंगे, फिर दो चेन छोड़ देंगे, फिर से लेंगे, फिर दो चेन छोड़ देंगे। इस तरह से हमारा डबल क्रोशिया बन गया। देखिए सभी चेन के अंदर एक बार डबल क्रोशिया बना के मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए हमारी ये रो बनकर कंप्लीट हो गई है। देखिए हमारी ये रो बनकर कंप्लीट हो गई है। देखिए इसके अंदर हम दूसरा कलर यूज कर रहे हैं। एक रो हम देखिए नीचे वाला धागा टाइट कर देंगे ग्रीन वाला, और ऊपर हम गांठ लगा लेते हैं। मैं सिंपल तरीके से ही गांठ लगाती हूँ। देखिए इसके अंदर तीन की चेन बनाएँगे, धागा साथ में ही रख लेंगे अपना। हर होल के अंदर एक बार डबल क्रोशिया बनाएँगे, हर चेन के अंदर एक बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। देखिए ये रो भी मैं कंप्लीट करके आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से, देखिए ये रो हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है वाइट भी। एक बार लेंगे और इसका धागा कट कर देंगे। देखिए ये वाला धागा भी कट कर देंगे अपना। देखिए ये हमारी पगड़ी की पट्टी तैयार हो गई है। ये धागा इस तरह से पकड़ेंगे कि यहाँ से दोनों धागों को पकड़ के रखेंगे। तीन की चेन लेंगे सबसे पहले, तीन की चेन ली। इसके बाद में हम इसके अंदर ये इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएँगे। देखिए इसके अंदर हम पंद्रह डबल क्रोशिया बना लेंगे। कि हमारे इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह बन गए हैं।
कि हमारे इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह डबल क्रोशिया बन गए, हम इतने रहने देते हैं, आप पंद्रह बना सकते हैं। कि इसके बाद में हम ये धागा खींच देंगे, कि इसको टाइट से खींच लेंगे, लेकिन हम इस सर्कल को बंद नहीं करेंगे। देखिए इसके ऊपर से हम को इसी तरह से एक बार और लेंगे कि इसके अंदर हम ग्रीन धागा लगा रहे हैं। तीन की चेन ली और यहीं पे हम एक बार और डबल क्रोशिया ले लेंगे। दो डबल क्रोशिया हो गए। डबल क्रोशिया के बीच में बीच में से लेंगे और एक डबल क्रोशिया के बीच में से दो बार डबल क्रोशिया बना देंगे इस पूरे सर्कल के अंदर, इसी तरह बना देंगे। इस तरह से पूरे सर्कल के अंदर एक डबल क्रोशिया में से डबल दो डबल क्रोशिया बना देंगे। तो मैं सर्कल पूरा कर देती हूँ। देखिए कि इसको हमारी ये रो कंप्लीट हो गई है। हर डबल क्रोशिया में से हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाए हैं। यहाँ से एक बार लेंगे और अपना धागा कट कर देंगे। तो हम धागा इधर से कट कर दिया, इधर धागा जोड़ लेंगे, दोनों धागे जोड़ेंगे। देखिए पहले दो होल में धागे जोड़ लेंगे, दो डबल क्रोशिया में, कि पहले हम वाइट जोड़ रहे हैं, अगले होल में हम ग्रीन जोड़ लेंगे। कि मैं सिंपल तरीके से धागा जोड़ती हूँ कि इसको साथ में रखेंगे धागे को। यहाँ से तीन की चेन बनाएंगे वाइट से, तीन की चेन बनाई, एक डबल क्रोशिया और लेंगे यहीं से, यानी कि हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए। कि इस तरह से कि जैसे हमने उसमें धागा बदला था तो यहाँ पे एक चेन ले लेंगे और ये वाइट वाला धागा कस देंगे नीचे से कि इस तरह से। हम दो डबल क्रोशिया ग्रीन कलर के बनाएंगे अगले होल में और ये ग्रीन वाला धागा भी साथ में रखेंगे। एक डबल क्रोशिया और लेंगे, यानी कि हमारे दो डबल क्रोशिया ग्रीन हो गए और दो वाइट हो गए। तो वाइट की चेन लेंगे, ग्रीन को इस खींच देंगे। अगले में हम दो डबल क्रोशिया वाइट के बनाएंगे। देखिए दो वाइट और दो ग्रीन, इस तरह से मैं पूरे सर्कल के अंदर बना के दिखा देती हूँ कि जब भी हम चेन लेते हैं तो नीचे वाला धागा हम खींच देते हैं कि इस तरह से ले लेंगे। आइए मैं ये पूरी सर्कल में करके दिखा देती हूँ। देखिए देखिए हमारा ये सर्कल तैयार हो गया है। यहाँ पे एक बार और ले लेंगे इसको लास्ट में और धागा कट कर देंगे कि इस तरह से ये हमारा पीछे का कि इस तरह से पकड़ेंगे। अगर आपको वाइट नीचे रखना है तो वाइट रखेंगे और ग्रीन रखना है तो ग्रीन रख सकते हैं, जो आप चाहें वो नीचे रख सकते हैं। इस तरह से पकड़ेंगे। ये इसे मेरा वाइट नीचे आ रहा है, देखिए अगर आपको ग्रीन, मेरा इसे वाइट नीचे आ रहा है, आपको ग्रीन रखना है तो आप इस तरह से पकड़ लेंगे और इसका सेंटर कर लेंगे। पहले देखिए दोनों का सेंटर करेंगे, इस तरह से सेंटर किया, बीच में से पकड़ा, क्रॉस किया, देखिए इस तरह से क्रॉस करेंगे दोनों को इसके सेंटर पे यहाँ पे हम सिल देंगे। देखिए इस तरह से सिलेंगे इसको। पहले यहाँ पे दोनों को टच कर लेंगे।
इस तरह से सिलें, बाहर धागा कम नज़र आए। देखिए सिलते हुए वापस आ जाएँगे, धीरे धीरे सिलेंगे, सिलते हुए वापस आएँगे। करीब आधा इंच के करीब यहाँ से हम ये दोनों जो हमारी वाइट पट्टियाँ हैं, इसको भी सिल देंगे। हल्का सा आधा इंच के करीब ही सिलेंगे, ज़्यादा नहीं सिलेंगे। ये भी हम फिर इसमें भी वापस आ जाएँगे। ये देखिए, अब ये पहले हमने ये वाली पट्टी सिली है और हम ये वाली पट्टी सिल देते हैं। कि इस तरह से सिले कि हमारा धागा कम नज़र आए, सीधा कर लेंगे। कि इस तरह से ये हमारी पगड़ी हो गई है। हम पीछे देखिए बैक में इसको हमने अभी अपना धागा कट नहीं किया है इसलिए कि ये हम इस तरह से लगाएँगे। इसके ऊपर देखिए इस तरह से हमारी पगड़ी हो जाएगी तो हम इसको सिल देते हैं। इस तरह से हमारी पगड़ी है, बहुत ही सुंदर सी हमारी पगड़ी लग रही है। अच्छे से सिल के धागा कट कर लेंगे अपना। आप चाहें तो इसमें ऑरेंज कलर भी और ऐड कर सकते हैं ऊपर से। मैंने इसी तरह से बनाई है, सिंपल सी पगड़ी बनाई है। देखिए इसी तरह से हमारी पगड़ी बनकर तैयार हो गई है। हमारी ड्रेस भी तरह के बनकर तैयार हो गई है। आइए ये मैं कान्हा जी को पहना करके दिखा देती हूँ। देखिए हमारी कन्हैया जी की कैप और ड्रेस बहुत ही सुंदर लग रही है। मैंने बिना बाल के लगाई हुई है कैप। आप बाल से लगाएँगे तो और भी ज़्यादा फिटिंग आएगी कैप की। और आप छब्बीस जनवरी पे कान्हा जी को पहना सकते हैं ये ड्रेस। अगर आप इस तरह से ये ड्रेस बनाएँगे तो बहुत ही आसानी से ड्रेस बन जाएगी। अगर आपको ये पसंद आती तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।